का बहुत बहुत स्वागत है बीएचयू वाले the Historica के इस चैनल पे। आज के इस वीडियो में मैं बताने वाला हूं कि बीएचयू का जो First Cutoff है वो कब आएगा पीजी का, और उसके साथ साथ आपका ये कट ऑफ दिखेगा कैसा, ठीक है। ये, ये जो कट ऑफ है वो हर बार से बिल्कुल अलग है और बीएचयू ने मेहनत करके बहुत तगड़ी जो है वो कट ऑफ बनाई हुई है। तो चलिए आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। इससे पहले कि मैं शुरू करूं, आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। हम अभी चल रहे हैं मिशन टेन के दस अगस्त से पहले दस हजार सब्सक्राइबर्स पूरा करने पे, तो प्लीज़ हमारी मदद करिए, इसको शेयर करिए अगर हमारा काम आपको पसंद आता है तो, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि आपका कट ऑफ कब आएगा। ध्यान दीजिए कि जो यूजी वाले बच्चे थे उनका ये कट ऑफ मैंने लिस्ट यहाँ पे रखा हुआ है। इनका जो कट ऑफ आने वाला था वो पांच तारीख को आने वाला था, ऑलमोस्ट ये सात अगस्त को लेकर के आए हुए हैं। और इससे पहले अभी क्या है कि जो पीजी का चल रहा है वो आठ तारीख तक आपका करेक्शन विंडो ओपन रहेगा। यानी कुल मिला के मुझे ऐसा लगता है कि लगभग ग्यारह अगस्त या बारह अगस्त के आसपास तक बहुत जल्दी हुई, बहुत अगर फास्ट काम कर लिया गया तो बारह अगस्त तक कट ऑफ आ जाएगा, वरना अगर चौदह, तेरह, चौदह भी चला जाए तो कोई उसमें गलती नहीं है। फाइनली सोलह तक ऐसा मैं कहूंगा कि ये एक फाइनल है, सोलह अगस्त के बाद नहीं जाएगा, ठीक है। कुल मिला के यही अभी तक का डेटा जो अभी प्रेडिक्शन हम कर सकते हैं वो यही हो सकता है। बाकी एक चीज बात करेंगे बहुत इंपॉर्टेंट कि आपका जो कट ऑफ है वो किस तरह से बन के आने वाला है। तो ये जो कट ऑफ है ये यूजी का कट ऑफ है। आप देखिए इसी तरह का बीएचयू यूजी एडमिशन दिख रहा है आपको, ये इसी तरह का कट ऑफ आपका भी बन करके आएगा। और आपके जैसे इसमें कोर्स नेम लिखे रहेंगे, जैसे मान लीजिए कि यहां पर लिख दिया, यहां पर लिख दिया एम ए ऑनर्स हिस्ट्री, है ना, रेगुलर फीस कोर्स, और यहाँ पे लिखेगा वीसीडब्ल्यू, आरजीएससी, आपका एफएमसी, है ना, जो भी सब्जेक्ट रहेंगे, जो भी कोर्सेस रहेंगे, आरजीएससी में हालांकि नहीं है। अब वीसीडब्ल्यू का अलग-अलग बनेगा, एसटी एससी जनरल का हर, हर एक का नॉर्मल एक कट ऑफ बन जाएगी, ठीक है। वीसीडब्ल्यू का अलग-अलग क्राइटेरिया का एक ही साथ कट ऑफ आएगा। उसके साथ साथ आपका वीसीडब्ल्यू हो गया, उसके बाद एफएमसी का कट ऑफ बन जाएगा। जैसे बीकॉम का अगर हम एफएमसी का कट ऑफ माने तो एम्प्लॉय वार्ड का जो है वो आ, कितना है, 64 है, एसटी का है 397, एससी का है फोर, फोर ट्वेंटी फाइव, ओबीसी का 504 है, ईडब्ल्यूएस का 519 है, जनरल का है 556। तो इस तरह से हर एक जो वहां पे जो कॉलेजेस हैं, एफएमसी है, हर एक का इसी तरह से अलग-अलग बन के आएगा आपका रेगुलर सीट के लिए। और उसके साथ साथ आपका यहाँ पे पेड सीट के लिए भी सेम उसी तरह से VCW, AMPG, DAV, FMC आपका फिर से यहाँ पे एक नया कट ऑफ बन के आएगा, जो कि रेगुलर सीट से कम भी हो सकता है, ज्यादा भी हो सकता है। ये बच्चों के ऊपर है कि किसने गलती से कहीं पेड सीट तो ऊपर नहीं सेलेक्ट कर लिया है। और आप लोग भी अपने सिलेक्शन में ये ध्यान रखिएगा कि आपका कोर्स प्रेफरेंस जो चूज हो रहा है वहां पे कभी भी पेड सीट ऊपर नहीं होना चाहिए। अगर पेड सीट ऊपर है तो आपके मार्क्स चाहे जितने भी अच्छे हों, आपका एडमिशन नहीं हो पाएगा, ठीक है। इसी तरह से कुल मिला के लगभग ये 27 पेजों की लिस्ट एक जारी हुई है जिसमें फर्स्ट कट ऑफ है, लेकिन ये लास्ट नहीं है। इसके अलावा भी सेकंड लिस्ट आएगी जो कि फर्स्ट लिस्ट के पेमेंट करने के बाद आएगी, फिर थर्ड लिस्ट, फोर्थ लिस्ट, ऐसे करके चार पांच लिस्ट आएगी। उसके बाद मॉप अप राउंड होगा, ठीक है। मॉप अप राउंड में क्या होता है, उन बच्चों का भी एडमिशन होने की संभावना रहती है जिनके मार्क्स कम हैं। अगर वो एक हजार रुपए दे करके मॉप अप राउंड में पार्टिसिपेट करते हैं, रजिस्ट्रेशन करते हैं मॉप अप राउंड में, तो उनके चांसेस जो है वो बढ़ जाएंगे। इसके ऊपर भी हम पूरी तरह से बातचीत करेंगे अच्छे से, तो आप चिंता मत करिए, चैनल के साथ जुड़े रहिए। एक एक खबर हम आपको सबसे जल्दी प्रोवाइड कराते हैं। आज के इस वीडियो में इतना ही रहा। याद रखिए, हम 10 अगस्त से पहले 10,000 सब्सक्राइबर के मिशन पे हैं। आपका सहयोग अगर मिला तो डेफिनेटली हम इस सक्सेस को अचीव करेंगे। आपका इस वीडियो को देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो लाइक करके अपने दोस्तों तक शेयर करिए, यही हमारे लिए एनफ होगा। बहुत-बहुत धन्यवाद, मिलते हैं अगले वीडियो में। शुक्रिया।